Hello friend, Chawla stock market में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करें globe textile के बारे में। globe textile के बारे में पंद्रह का Share है ये, पंद्रह रुपये का, और इसका टारगेट है निन्यानवे रुपये का बता रहा है दोस्तों। दो हज़ार बाईस का गोल्डन Share है ये। बोनस और स्प्लिट भी देता है, मतलब इतना सा छोटा सा पेनी Share है, बोनस और स्प्लिट भी देता है ये। और ये क्या काम करता है, जीन्स बनाने वाला Share है भैया, जीन्स वगैरह भी बनाता है, टेक्सटाइल संबंधित काम करता है, लेकिन ज़्यादातर ये जीन्स वगैरह का काम करता है। दो हज़ार पच्चीस तक अगर होल्ड कर लेते हो ना तो भैया ये मालामाल कर देगा। तो पूरी डिटेल है इस कंपनी के बारे में, पूरी डिटेल इस वीडियो में देख लेंगे दोस्तों। तो दोस्तों चैनल को तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले एक बात बता दूं, अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना है, बगल का बेल आइकन भी दबा देना है जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आपका एक रुपये का भी लॉस ना हो। दोस्तों दोस्तों आपको ये Share बाई करना है या नहीं करना आप खुद डिसाइड कर सकते हो, लेकिन आप वीडियो देख लो फ्रेंड्स और सोच लो आपको क्या करना है क्या नहीं करना। सोचने में कुछ नहीं जाता है और वीडियो देखने में कुछ नहीं जाता है। वीडियो देखने से आपको नॉलेज तो मिलेगा ना कि क्या है। तो फ्रेंड्स चलते हैं हम अपने वीडियो तो दोस्तों कंपनी देख लो, globe textile है, पंद्रह रुपये चालीस पैसे का ये Share है। लोअर सर्किट, ये मतलब लोअर सर्किट चल रहा है इसमें। यहाँ पे देखो फुल लोअर सर्किट है, यहाँ पे सोलह रुपये पर जाने की कोशिश की थी, सोलह रुपये पचास, वहाँ से लोअर सर्किट इसमें लगा हुआ है दोस्तों। कंपनी की देखो परफॉर्मेंस देख लो आप, यानी कि इन्होंने पैसे निकाल निकाल के दिए हैं भैया, इतने रुपए दिए सोच नहीं सकते। तो आज भी देखो पाँच लाख Share है, ट्रेड हुई है लोअर सर्किट में भी पाँच लाख। और जो इसका कमेंट्री सेंटिमेंटल है ना भैया, देख लो सौ परसेंट बाइंग। सभी लोग बोल रहे हैं कि भैया इसको बाइंग कर लो, इसको बाइंग कर लियो। दोस्तों ये आने वाला ट्राइडेंट का बाप है, ट्राइडेंट भी इसके सामने कुछ नहीं है भैया, ट्राइडेंट से भी आगे दौड़ेगा ये। यहाँ पे देख लो सबसे गुड न्यूज़ मुझे अच्छी इसी लगी, यानी कि इस Share में सबसे अच्छी खास बात क्या है, प्रमोटर की हिस्सेदारी, यानी कि चौहत्तर परसेंट। भैया किसी भी कंपनी में प्रमोटर की हिस्सेदारी सेवेंटी फाइव परसेंट ही हो सकती है। यहाँ पे देख लो पूरी प्रमोटर हिस्सेदारी पूरी ले रखी है, लगातार देखो ले रखी है। और इस कंपनी का एक भी Share है जो प्लीज नहीं है, मतलब पूरा Share है ना, पूरा Share जो है प्रमोटरों के, प्रमोटर ने इसको दाब रखा है भैया, पूरा माल प्रमोटर ने उठा रखा है। तो यहाँ पे हम बोनस की बात कर लेते हैं। यहाँ पे देख लो जुलाई दो हज़ार इक्कीस में तीन अगस्त को अक्स डेट थी, यहाँ पे उन्होंने बोनस दिया भैया दो Share का एक, यहाँ पे दो रेशियो दो पॉइंट एक रेशियो का इसमें बोनस दिया है दोस्तों। और स्प्लिट देख लेते हैं, स्प्लिट कब हुआ था, तीन अगस्त दो हज़ार इक्कीस को भैया ये स्प्लिट हुआ था, आपके सामने है। यानी कि पंद्रह रुपए का Share है, वो बोनस भी देता है हर साल, स्प्लिट भी करता है Share को। तो भैया सोच लो कि Share में कितना दम है, आप खुद सोच सकते हो। प्रमोटर के पास में सेवेंटी फोर फाइव हिस्सेदारी है दोस्तों, चौहत्तर परसेंट की हिस्सेदारी, यानी कि पूरा माल है जो प्रमोटरों ने उठा रखा है। तो दोस्तों ये मौका है आपके सामने, अगर आप होल्ड कर सकते हो भैया, आपके पास पेशेंस है, 2025 तक इसको टाइम दे सकते हो, तो भैया एक दो पाँच जितनी भी कैपेसिटी है आप यूनिट ले सकते हो दोस्तों। लेकिन दोस्तों अंतिम फैसला आपका ही होगा, आपको बाय करना है नहीं करना है आप खुद सोच सकते हो। आज आपने बाय कर लिया, दो दिन बाद में इसमें मान लो लोअर सर्किट लग गया तो मुझे ब्लेम मत करना थी भैया आपने बोला था बाय किया, अभी ये लोअर सर्किट में जा रहा है। क्योंकि दोस्तों Share इसी रेट में चलता है, upper down upper down, last में ऊपर ही जाता है। Share ये नहीं है कि आपने बाई कर लिया और उसमें अपर सर्किट लगना शुरू हो गया, ऐसा नहीं होता है, Share ऐसे ही चलता है हमेशा। तो भैया तो सोच लेना, लास्ट डिसीजन आपका है, आगे आपकी मर्जी है, आप बाई करते हो नहीं बाई करते हो, वो आपका लास्ट डिसीजन आपका दोस्तों। क्योंकि शेयर मार्केट में दोस्तों पेशेंस चाहिए, क्योंकि ट्राइडेंट भी दो रुपए का था तो भैया कोई नहीं उसको खरीद रहा था, लेकिन आज सब लाइन पे लगे हुए। दोस्तों आपकी थिंकिंग क्या है, जो Share भाग रहा है ना तब आप पकड़ने की कोशिश करते हो, भैया भाग रहा है सब लोग पकड़ रहे हैं हम भी ले लो, कंपनी कैसी है, कितना डेप्ट है, क्या है फ्यूचर, कंपनी के बारे में कोई रिसर्च नहीं करता, कोई सोचता भी नहीं है, बस Share भाग रहा है, अपर सर्किट लग रहा है, बाई कर लो, ये आप मिस्टेक करते हो। लेकिन दोस्तों ये क्या है कि ये गलत है, ये चीज़ है बिल्कुल भी गलत है, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। Share जब सोया रहता है, कॉन्सोलिडेट पीरियड में रहता है ना, तो भैया पहले कंपनी चेक करो, कंपनी अच्छी लगती है, फंडामेंटल कैसे है, कितना डेप्ट है, प्रमोटर की हिस्सेदारी क्या है, नॉर्मल तरीके से कंपनी चेक करो, फिर Share में क्या एंट्री लो। भागते हुए Share को कभी नहीं पकड़ना चाहिए, क्योंकि भाग वो भाग रहा है, आपको मिलेगा नहीं, रोज़ कोशिश करोगे फिर एक दिन मिल जाएगा, फिर दूसरे दिन से लोअर सर्किट लोग हो जाएगा, फिर आपको डर लगेगा, आप डिप्रेशन में आके उसको सेल कर दोगे, पैसे चले जाएंगे। 99% शेयर मार्केट में इसीलिए फेल होते हैं, उनका लॉस इसी वजह से होता है क्योंकि सही टाइम पर, राइट टाइम पर वो Share पकड़ते नहीं हैं। अगर राइट टाइम पर देखो, तीन किस्म के इंसान होते हैं, एक तो क्या है सही टाइम पर वो Share को बाई नहीं करते हैं, दूसरे इंसान है सही टाइम पर Share तो बाई कर लेते हैं लेकिन पेशेंस नहीं होता उनमें, होल्ड नहीं कर सकते तो वो बेच देते हैं। तीसरे किस्म के इंसान होते हैं कि जो भाग रहे हैं ना उसके पीछे भागते हैं तो लॉस करते हैं। तो भैया देखो Chawla Stock Market है, टाइम से पहले आपको Share बताता है, बाई करते हो नहीं करते हो वो आपकी मर्जी है, लेकिन नॉलेज देखने में देखो कुछ नहीं होता है। वीडियो देख लिया करो, समझ लिया करो मार्केट की स्थिति क्या है, पूरी डिटेल है दोस्तों कि मैं एकदम सरल तरीके से आपको अपनी भाषा में बताता हूँ। तो आप इस Share के बारे में सोच सकते हो दोस्तों, एक दो यूनिट ले सकते हो। यहाँ पे देखो लोअर सर्किट लगा हुआ है, पंद्रह रुपये के नीचे नहीं जाएगा, शायद पंद्रह का लेवल नहीं तोड़ेगा, या फिर कल से ही ये अपर सर्किट ले ले।
यानी कि ये पंद्रह रुपये का लेवल है जो नहीं तोड़ेगा दोस्तों, या फिर आज से ही ये अपर सर्किट में फिर से चला जाएगा। मतलब आप इसमें क्या है, लोअर सर्किट अपर सर्किट नहीं लगता दोस्तों, ये आप इसको कभी भी बेच सकते हो, कभी भी बाई कर सकते हो। देख लो ये लोअर सर्किट और सर्किट वाला Share नहीं है दोस्तों। तो अच्छी बात है, कंपनी अच्छी है, टेक्सटाइल का बिजनेस करती है, जीन्स वगैरह में ज़्यादा करती है, और सरकार भी क्या टेक्सटाइल वाली कंपनी को, जो छोटी छोटी कंपनी है उसको हेल्प कर रही है, क्योंकि भैया चाइना सबसे आगे है, तो चाइना को पछाड़ने के लिए अपने देश की कंपनी आएगी वो भी काम करेगी, तभी हम चाइना को पछाड़ सकते हैं। तो सरकार क्या इनकी हेल्प कर रही है। जिसे ट्राइडन आज भाग रहा है तो यह कंपनी भी भैया दम है, ये भी भाग सकती है। देखो गुड न्यूज़ ये देखो सेवेंटी फाइव यानी पूरा माल है, प्रमोटर ने दबा रखा है, पहले छोटा सा Share है जो बोनस दे रहा है, स्प्लिट दे रहा है, तो भैया पैसे हैं, इतना प्रॉफिट होता है तभी तो दे रहे हैं ना। तो लास्ट डिसीजन आपका होगा, आपको बाय करना है सेल करना है, आप खुद अपने हिसाब से देख लेना दोस्तों। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ठोक देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बगल का बेल आइकन भी दबा देना, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you दोस्तों।